नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Indian Ayurvedic doctor पर। दोस्तों, मैं तरुण स्वर्णकार आपके लिए चरक उत्तरार्ध के लेक्चर्स की सीरीज़ लेके आया हूं, जिसमें आज के वीडियो में हम बात करेंगे सिद्धि स्थान अध्याय दस बस्ती सिद्धि के बारे में। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मंगलाचरण करते हैं, भगवान गणेश को याद करते हुए आज का टॉपिक शुरू करते हैं। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। भगवान गणेश सभी के विघ्नों को दूर करें, हमारे यूं ही पढ़ने में मन लगता रहे, इसी सोच के साथ चलिए आज का टॉपिक शुरू करते हैं। तो बस्ती सिद्धि अध्याय, इसमें सबसे पहले हम बात करेंगे बस्ती का कार्य व उसकी श्रेष्ठता के बारे में। तो बस्ती का कार्य या उसकी श्रेष्ठता कैसे है तो अपन देखते हैं उसके बारे में। तो उसके लिए मेनली चार पॉइंट हैं। एक, शीघ्र और सुखपूर्वक दोषों का और मलों का शोधन करने से, कि शीघ्र शोधन करती है और सुखपूर्वक शोधन करती है, इसमें ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस वगैरह या रोगी को ज़्यादा परेशानी देखने को नहीं मिलती। परेशानी इन द सेंस, जैसे आप उसको वमन द्रव्य विरेचन द्रव्य देते हैं तो एक तो दवाई उसको कैसा लगे, टेस्ट उसको पसंद आए नहीं आए, ठीक है। कई बार विरेचन द्रव्य की औषधियाँ ऐसी होती है तीखी, उष्ण, कटु, तो क्या होता है उससे जो उसको वमन वगैरह हो जाता है या उसका जी मचलाता है, उसको वह परेशानियाँ होती है। ऐसे ही वमन द्रव्य होता है मदन फल आदि, तो वो वैसी जी उसका मन मन खराब हो जाता है दवाई लेते ही, ठीक है। तो ऐसे में ये क्या है, सुखपूर्वक, इसमें ज़्यादा दिक्कत भी नहीं होती रोगी को और आसानी से बस्ती दे दी जाती है। तो शीघ्र और सुखपूर्वक दोषों व मलों का शोधन करने वाली होती है। फिर शीघ्रता से अपतर्पण करने वाली होती है, ठीक है। अगर अपतर्पण करना है तो वो उस काम में भी है शीघ्रता को कर, शीघ्रता से करने वाली होती है, ठीक है। और अगर तर्पण करना हो तो वो भी शीघ्र करती है, ठीक है। तर्पण द्रव्य कहाँ की बस्ती दोगे जो शीघ्र तर्पण करेगी, और अपतर्पण मतलब वृक्ष द्रव्यों की बस्ती देने पर अपतर्पण होगा तो वो भी शीघ्रता से होगा इसमें, ठीक है। इसके अलावा किसी भी उपद्रव का भय नहीं होने से, कि इसमें उपद्रव या कॉम्प्लिकेशंस भी कम होती हैं, इसलिए बस्ती जो है अन्य चिकित्सा विधियों से ज़्यादा श्रेष्ठ है। अब यहाँ पे विरेचन के साथ एक स्पेसिफिक चीज़ है, क्योंकि विरेचन भी अधोभाग से दोषों को निकालता है, बस्ती भी। तो विरेचन से बस्ती कैसे श्रेष्ठ हुई उस बारे में हम जानते हैं। तो विरेचन में औषध सेवन में रोगी को दुख होता है। अब क्यों दुख होता है? क्योंकि जो औषधि है वो तिक्त, कटु, उष्ण होती है, जिसके कारण उसको लेने में सुख कर नहीं लगती है। इसके अलावा उसको डकार आती है, उसका जी मचलाता है, ठीक है। फिर उसके अलावा उसके हृदय के लिए हानिकारक होती है, उदर में पीड़ा उत्पन्न होती है। ये सब जो लक्षण है दिखाई देते हैं, जबकि ऐसा कुछ बस्ती में नहीं होने से बस्ती श्रेष्ठ होती है। इसके अलावा बाल, वृद्ध, दुर्बल रोगी में विरेचन नहीं कराया जा सकता। या अपन ने जो विरेचन के अयोग्य हैं उसमें भी अपन ने पढ़ा है कि बाल होता है, वृद्ध होता है, दुर्बल होता है, ये सब जो होते हैं वो विरेचन के अयोग्य होते हैं, ठीक है। इनमें लेकिन बस्ती का प्रयोग किया जा सकता है, मृदु बस्ती जैसे दी जा सकती है।
ठीक है, फिर अगला है बस्ती के भेद। बस्ती के तीन भेद होते हैं, आप सभी जानते हैं, आस्थापन या निरूह बस्ती, अनुवासन बस्ती और उत्तर बस्ती, ये सब आपने पढ़े हुए हैं। फिर अगला हम आते हैं टॉपिक पे, बृंहण बस्ती का अयोग्य है कि जो वृष्य बस्तियाँ होती हैं जिनमें शरीर का भृंगण होता है, भृंगणीय बस्तियाँ होती है, उनका प्रयोग कहाँ नहीं करना चाहिए। ऐसी शोधन के अयोग्य जो होते हैं वो सब जो है बृंहण बस्ती के भी अयोग्य होंगे। ठीक है, तो यहाँ पे क्या कहें, जिन व्यक्तियों में या जिन रोगों में शोधन आवश्यक है उनमें बृंहण बस्ती का निषेध होता है। ठीक है, इसके अलावा जो मेदस्वी व्यक्ति होता है जिसमें पहले से ही मेद बढ़ा हुआ है, पहले से ही शरीर स्थूल है उसका, तो ऐसे में उसको बृंहण बस्ती नहीं देनी चाहिए, उसके लिए हितकर नहीं होती है। इसके अलावा कुष्ठ व प्रमेह रोग में जहाँ पे शोधन की आवश्यकता होती है वहाँ पे बृंहण बस्ती निषेध या बृंहण बस्ती नहीं करनी चाहिए। इसके अलावा शोधन के अयोग्य जैसे शतक्षीण हो गए, दुर्बल हो गए, मूर्छा से पीड़ित, कृश, शुष्क शरीर वाले, वमनादि से जिसका अभी अभी शोधन हुआ हो, ऐसे जो व्यक्ति हैं उनमें दोषों के रुकने के कारण जो है वो जीवित रहते हैं। ठीक है, इसलिए उनमें क्या है, बृंहण बस्ती का प्रयोग नहीं करना चाहिए। ठीक है, आगे हम बात करें तीक्ष्ण व मृदु बस्तियों में के बारे में कि जो रोग बहुत दिनों से हो रखा हो, मतलब पुराना हो, जीर्ण हो, ठीक है, और जिन व्याधियों का बल कठिन हो उन रोगों में प्रक्षेप और कषायों के साथ तीक्ष्ण बस्तियाँ, ठीक है, तथा इससे भिन्न रोगों की अवस्था में क्वाथ से युक्त मृदु बस्तियाँ, मृदु अनुवासन और निरोह बस्तियों का प्रयोग करना चाहिए। ठीक है, मतलब रोगी और रोग के बल को देखते हुए अपन बस्ती की तीक्ष्णता या मृदुता का युक्ति करते हैं। ठीक है, अगर मतलब रोग पुराना हो, बलवान हो, व्याधि बलवान हो, ठीक है, तो उस स्थिति में तीक्ष्ण बस्तियाँ देनी चाहिए प्रक्षेप और कषायों के साथ। ठीक है, फिर उसके बाद अगर इसके अतिरिक्त कोई अवस्था होती है तो उसमें क्वाथ देना चाहिए औषधियों का और मृदु अनुवासन और निरोह बस्ती देनी चाहिए। ठीक है, अब सिद्धि स्थान जो आ, आठ है, माफ़ कीजिएगा जो दस है सिद्धि स्थान, उसमें टोटल सैंतीस बस्तियों का वर्णन किया है। ठीक है, सैंतीस बस्तियाँ, ये इंपॉर्टेंट है। सैंतीस की काउंटिंग आपको ये वाली याद रखनी है कि जैसे इनमें वातनाशक कितनी बस्तियाँ हैं, कोई बता देखे, वातनाशक बस्तियाँ हैं इसमें तीन, ऐसे पित्तनाशक तीन और कफनाशक भी तीन, यानी जो दोषज है, दोषज जो है जिसमें दोष इन्वॉल्व है, दोषज बस्तियाँ, वो तीन तीन है प्रत्येक प्रत्येक दोष के लिए तीन। ठीक है, फिर अगली पक्वाशय शोधक चार बस्तियाँ, शुक्र व मांसवर्धक बस्तियाँ चार, संग्राहिक बस्तियाँ चार, ठीक है, चार चार वाली ये टोटल तीन बस्तियाँ हो गई। फिर दो दो वाली पांच बस्तियाँ होंगी, जिसमें कौन कौन सी बस्तियाँ आ जाती हैं? परिस्राव रोगनाशक, दाहन नाशक, परिकर्तिका नाशक, प्रवाहिका नाशक और विरेचन अतियोग नाशक बस्तियाँ। ये जो बस्तियाँ हैं ये दो दो बस्तियाँ के दो दो एग्जाम्पल इन बस्तियों के। फिर जीवादान नाशक बस्तियाँ ये तीन होती हैं, ठीक है, और रक्त पित्त नाशक दो और प्रमेह नाशक एक। इस प्रकार टोटल सैंतीस बस्तियों का यहाँ पे सिद्धि स्थान दस में वर्णन किया गया है। अब इनके ये नाम लिख रखे हैं मैंने, एक्चुअल में इनके नाम नहीं, इनके कंटेंट बुक में दे रखे हैं, लेकिन मैंने नाम ऐसे लिखा है जो कंटेंट सबसे पहले श्लोक में वर्णित है। जैसे कि एक वातनाशक बस्ती में बिल्व से स्टार्ट हो रहे थे कंटेंट के नाम, तो उसको बिल्वादि बस्ती बोल दिया। अगले में शालपर्णी से स्टार्ट थे, ठीक है, तो उसको शालपर्णी आदि बस्ती बोल दिया, ठीक है। जूजी के लिहाज से आपको सिर्फ इतना याद करना ही काफ़ी है, ठीक है, इसलिए मैंने इसको शॉर्ट में बताया कि बिल्वादि बस्ती, शालपर्णी आदि बस्ती, यवादि बस्ती, ये वातनाशक तीन बस्तियाँ। इसी प्रकार पित्तनाशक तीन बस्तियाँ क्या हैं? नलादि बस्ती, मंजिष्ठादि बस्ती और चंदनादि बस्ती, जिसमें चंदन कौन सा है? रक्त चंदन प्रयुक्त हुआ है, ठीक है। फिर उसके बाद है कफनाशक बस्तियाँ। कफनाशक बस्तियों में अर्कादि बस्ती, यहाँ पे भी रक्तार्क का प्रयोग किया गया है, ठीक है, हरिद्रादि बस्ती और पिप्पल्यादि बस्ती। फिर पक्वाशय शोधक बस्तियों की बात करें, ये चार होती है। इसमें एक फलादि बस्ती जिसमें मुख्य कंटेंट मदन फल है। फिर श्यामादि बस्ती, श्यामा तीव्रता आपने पढ़ा ही होगा, काली निशोध, ठीक है। फिर उसके बाद प्रक्रियादि बस्ती, प्रक्रिया बोला है करंज को, ठीक है, प्रक्रियादि बस्ती। फिर है सप्तला शंकिनी आदि बस्ती, कि सप्तला शंकिनी से जो योग बनता है उसकी जो बस्ती अपन काम में लेते हैं उसको सप्तला शंकिनी आदि बस्ती। तो ये पक्वाशय शोधक बस्तियाँ हो गई। फिर हम आगे बात करें वृक्ष बस्तियों के बारे में, तो वृक्ष बस्तियाँ कौन कौन सी होगी? काकोल्यादि, विदारी कंदादि, आत्मगुप्तादि और मांसरस आदि बस्ती, ठीक है। फिर बता रहा हूँ नाम मैंने जो पहला कंटेंट है उसको देखते हुए लिखे हैं, वैसे बुक में कोई एग्जैक्ट नाम नहीं शो कर रखा है, ठीक है। ऐसे कई कॉमन नाम वाले और जो है चैप्टर्स उनमें हो सकती है, ठीक है, तो ऐसे में कंफ्यूज नहीं होना, कंटेंट अलग अलग है, ये ध्यान रखिएगा बस। तो अगला है अपना संग्राहिक बस्ती, इसमें आती है जीवंत्यादि बस्ती, प्रग्रहादि बस्ती, त्रियंगु आदि बस्ती और वटाद्य बस्ती, ठीक है। इसी प्रकार आगे परिस्राव नाशक बस्ती, परिस्राव नाशक बस्ती कौन कौन सी होगी? पुनर्नवादि और आखुपर्ण आदि बस्ती, ठीक है। ऐसे ही दाह नाशक बस्ती में क्या आएगा? कालंतक आदि बस्ती, या कालंतक बोला है इसमें कासमर्ण को, और उत्पलादि बस्ती, कमल के जो पत्तों से जो बन, बनती है बस्ती, उत्पलादि बस्ती। फिर परिकर्तिका नाशक बस्ती की बात करें हम तो परिकर्तिका नाशक बस्ती कौन कौन सी है? कर्बूर, कर्बूरदारादि बस्ती, ठीक है, कर्बूरदार जो होता है उसकी बस्ती। फिर त्रिकंटकाद्य बस्ती, गंभारी और कोचनार इसमें काम में लेते हैं, दो ही कंटेंट इसमें काम में लेने वाले। त्रिकंटक बोला है गंभारी को, ठीक है। फिर अगली आती है प्रवाहिका नाशक वस्ती, ठीक है। प्रवाहिका एक रोग है, उसको नाश करने वाली वस्ती। इसके जो है पहली बस्ती इसमें जो काम आती है वो है सेमर के फल से सिद्ध दूध प्लस घृत की बस्ती, ठीक है, दूध प्लस घृत की बस्ती है सेमर के फल के साथ या सेमर के फल से सिद्ध। मोचरस सिद्ध दुग्ध व घृत की बस्ती भी प्रवाहिका नाशक होती है। फिर विरेचन अति योग नाशक है तो उसमें अश्ववरोहिक आदि बस्ती और नग्रोध आदि बस्ती का नाम आता है, ठीक है। फिर आगे हम देखें जीवादान नाशक बस्ती, तो जीवादान नाश कौन करती है? भृत्यादि बस्ती। इसमें टोटल दो तरह की बस्तियां बता रहे हैं, भृत्यादि और मधुकादि बस्ती। फिर हम बात करें आगे रक्त पित्त नाशक बस्ती, तो इसमें मंजिष्ठादि बस्ती और लाल चंदन मुलक्का नीलोत्पल से जो बन निर्मित बस्ती होती है वो बस्ती, ठीक है। फिर प्रमेय नाशक जो एक बस्ती है वो है सोमवल्क यानी विट खदीर से निर्मित जो बस्ती है वो प्रमेय नाशक बस्ती। इस प्रकार से बस्ती सिद्धि अध्याय हमारा पूरा होता है। इसमें इतना ही काम का है और ज़्यादा कुछ इसमें पढ़ने लायक है नहीं। फिर भी मैं यही सजेस्ट करूँगा कि किताब जो है वो आपकी सबसे बढ़िया टीचर है, किताब ज़रूर पढ़ें। समझ में आना नहीं आना बात की बात है, नहीं समझ में आ रहा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, पर किताब ज़रूर पढ़ें। ये नोट्स जो हैं आपको हेल्प करने के लिए ज़रूर हैं, लेकिन किताब से बढ़िया और किताब से कंप्लीट कुछ नहीं होता है, ठीक है। नोट्स में हम वही चीज़ें कवर करने की कोशिश करते हैं जो पहले क्वेश्चन आए हुए हैं, ठीक है। लेकिन किताब में तो आपके पास सब कुछ है, नॉलेज भी है, रटने की चीज़ें भी हैं, एग्ज़ाम के लिहाज से, यूजी के लिहाज से भी इम्पोर्टेंट बहुत कुछ है इसमें। पीजी के लिहाज से तो इसकी एक एक लाइन पढ़नी पड़ेगी आपको आगे जाके, ठीक है। तो इस तरह से ये जो है इम्पोर्टेंट चैप्टर निकला हमारा एक पूरा हुआ। मिलेंगे आप अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें, बाय।